जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा ग्यारहवीं का जो फसल उत्पादन विद्या सत्र का आपका जो आज एक अप्रैल जो पेपर हुआ उसका कंप्लीट सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले कक्षा ग्यारहवीं का जो आपका जो फसल उत्पादन विद्या सत्र का आपका जो एक अप्रैल को जो पेपर हुआ है, मतलब आज आपका जो पेपर हुआ उसका मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। आप यहाँ पर सॉल्यूशन देखिएगा, फिर आप कमेंट कीजिएगा कि आपने कितने आंसर सही करके आपके पेपर में आए हो। तो यहाँ पर आप ध्यान से सुनिए, आपका जो पेपर है कक्षा ग्यारहवीं का जो पेपर है फसल उत्पादन का आपका जो पेपर है वो टोटल दो सेट में पूछा है, सेट ए और सेट बी। तो इससे पहले मैंने आपको सेट बी का जो सॉल्यूशन वो बता चुका हूँ। वहाँ पर बच्चे कमेंट कर रहे कि सर हमारे यहाँ ये पेपर नहीं आया है, आप सभी आप आप पेपर गलत बता रहे, तो वो पेपर गलत नहीं है। आप सभी का जो पेपर है, आप सभी का जो कक्षा ग्यारहवीं का जो पेपर वो टोटल दो सेट में पेपर आ रहा हो सके हो सकता है सी और डी में भी आ रहा है, लेकिन यहाँ पर मेरे पास टोटल दो सेट आए हैं। टोटल यहाँ पर मेरे जो भी विद्यार्थी है फसल उत्पादन के जो विद्यार्थी वो यहाँ पर मेरे को एक विद्यार्थी ने Telegram Channel पर सेंड किया है जिसमें टोटल दो सेट है, एक सेट है ए और एक सेट है बी। तो यहाँ पर इससे पहले मैंने आपको सेट बी का जो सोल्यूशन वो बता चुका हूँ। इस वीडियो में आपको मैं सेट ए का सॉल्यूशन बताऊंगा। तो यहाँ पर जिन विद्यार्थियों को सेट ए मिला वो यहाँ पर इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आप सभी को आपके पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा। और जिन विद्यार्थियों को सेट बी मिला तो ये वीडियो स्किप कर दीजिए, आप ये वीडियो मत देखिए। एक वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, नहीं तो आप चैनल पर जाइए, उस वीडियो में आपको मैं सेट बी का जो सोल्यूशन वो बता चुका हूँ। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर मैं सेट ए के सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप ध्यान से सुनिए, फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि कक्षा यहाँ पर मैं आपको कक्षा ग्यारहवीं का जो फसल उत्पादन उद्योग सत्र का आपका जो एक अप्रैल को जो पेपर हुआ है सेट ए का मैं यहाँ पर सॉल्यूशन बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला question देखना, तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहला question क्या पूछा था आपको। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला सेट ए वाले विद्यार्थी को सबसे पहला question पूछा था, सही विकल्प चुनकर लिखिए, जिसमें पहला question आपको पूछा था भारत में हरित क्रांति का उद्देश्य था। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन थे, तो यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही करना था। तो भारत का हरित क्रांति का उद्देश्य क्या था, खाद्यान्न फसलें, याद रखिएगा इसका जो ऑप्शन ए मतलब जो अ वाला आंसर है उसका सही हो जाएगा, ठीक है। दूसरा अविरल खेती का उदाहरण, तो इसका आंसर आपको कमेंट करना, इसका आंसर आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका वो पिन कर दूंगा, ठीक है। तीसरा क्या पूछा था आपको, मध्य प्रदेश में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्रफल में पाई जाती है। क्या बताना था आपको, मध्य प्रदेश में कौन सी मिट्टी सबसे अधिक क्षेत्रफल में पाई जाती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब वाला काली मिट्टी, ठीक है। और चौथा क्या था, चूने का प्रयोग किस प्रकार की भूमि के सुधार के लिए किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अम्लीय मृदा, ठीक है, अम्लीय भूमि, ठीक है। उसके बाद क्या पूछा था पांचवा, द्वितीय द्वितीय भू परिष्करण का मंत्र नहीं यंत्र, क्या पूछेगा यहाँ, यंत्र, ठीक है। यहाँ पर मिस प्रिंटिंग है, द्वितीय भू परिष्करण का यंत्र है, तो इसका आंसर हो जाएगा हीरो, याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा हीरो, और ये बाकी है वो प्राथमिक है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्या था, खाली स्थान की पूर्ति कीजिए, रिक्त स्थान में सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न क्या पूछा था आपको, कृषि की वो पद्धति जिसमें खेती के लिए प्रयुक्त स्थान का को हर दो या तीन साल में परिवर्तित किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा झूम झूम कृषि, ठीक है। कृषि की वो पद्धति जिसमें खेती के लिए प्रयुक्त स्थान को हर दो तीन या में परिवर्तित किया जाता है, झूम कृषि कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, किसी फसल की दो लाइनों के बीच दूसरी फसल लगने उगाने को कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा इसका आंसर अंतर्वर्षी सॉरी अंतर्वर्ती फसल, ठीक है।
तीसरा क्या पूछा था आपको, मृदा में कार्बनिक पदार्थों की मात्रा, इसका हो जाएगा पाँच परसेंट, कितने, पाँच परसेंट, ठीक है। और चौथा क्या, धान एक खालिस्तान सहिष्णु फसल है, तो इसका आंसर हो जाएगा अम्ल, ठीक है। और पांचवा क्या है, मृदा का सर्वाधिक कटाव खालिस्तान होता है, तो इसका आंसर होता है पानी से, मृदा का जो सर्वाधिक कटाव होता है वो पानी से होता है, ठीक है, पाँच। और छठवां क्या, कृत्रिम आवरण के लिए खालिस्तान प्रयोग करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा पॉलीथीन, ठीक है। पर आप फिर से देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन में भरना था झूम कृषि, फिर आपको भरना था अंतर्वर्ती फसल, फिर आपको भरना था पाँच परसेंट, फिर आपको भरना था अम्ल, फिर आपका आंसर होगा पानी से, और लास्ट में पॉलीथीन, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद है सही जोड़ियाँ बनाकर लिखे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहला यहाँ पर पहले का मिला, यहाँ पर थोड़ा सा doubt है, यहाँ पर गन्ना आलू आना चाहिए या तोरा या प्लस भिंडी आना चाहिए, इन दोनों में doubt है, तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हो, आप सभी को पता हो तो। फिर यहाँ पर दूसरा था गुलाबी कीड़ा, तो ये कपास का कीट है, ठीक है, जो गुलाबी कीड़ा वो कपास का कीट है। फिर क्या था सी के टीयर, तो इसका आंसर हो जाएगा कटाई छटाई में, ठीक है। और आई सी आर, तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। और ये जे एन के वी मतलब जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय, तो इसका आंसर हो जाएगा जबलपुर, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और पहले का आंसर हो तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्रश्न नंबर चार है, एक वाक्य में उत्तर लिखे। तो यहाँ पर पहला क्या पूछा था, किस खेत से प्रतिवर्ष चार फसल पैदा की जाए तो इस प्रकार की खेती क्या कहलाती है। तो आप ध्यान से सुनिए, रेले खेती। कौन सी खेती, रेले। कौन सी खेती कहलाती है, रेले, ठीक है। और क्या है, परस क्षरण का मुख्य कारण वर्षा, क्या है इसका मुख्य कारण, ठीक है। और मक्का का उत्पत्ति स्थान बताए तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, मेक्सिको अमेरिका, ठीक है, सुन लो, मेक्सिको अमेरिका। और क्या पूछा है यहाँ पर, क्या पूछा है पांचवा क्या, मध्य प्रदेश के नवीन कृषि विद्यालय का नाम लिखे। तो यहाँ पर ध्यान से सुनिए, राजमाता विजय विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर, ठीक है। और क्या है, ढेकली क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा मानव शक्ति द्वारा, मानव शक्ति द्वारा सिंचाई का एक यंत्र है, ठीक है। तो आप इसे नोट कर लीजिए। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्या आपका असत्य सत्य, क्या है असत्य सत्य। तो यहाँ पर पहला क्या है, दोमट मिट्टी खेती के लिए उत्तम है, तो सत्य ही है। मिट्टी पलटने वाला हल वी आकार का कुंड होता है, असत्य है, एल आकार का होता है, ठीक है। फिर क्या है पांचवा, तीसरा आप कमेंट करना है। और चौथा क्या, गो वाटिका घर से दूर होनी चाहिए, असत्य, ठीक है, पास होनी चाहिए। और हेरो प्राथमिक भू परिष्करण का यंत्र नहीं है, है वो, तो ये असत्य है, ठीक है। और लास्ट क्या, मिर्च का जन्म स्थान भारत है, ये भी असत्य है, ठीक है। और हेरो प्राथमिक, सॉरी ये वाला, ये वाला सत्य हो जाएगा, हेरो प्राथमिक भू परिष्करण का यंत्र नहीं है, जी हाँ नहीं है, वो द्वितीय का है, ठीक है। तो आप यहाँ पर नोट कर लीजिए, इतने क्वेश्चन यहाँ पर आपने यहाँ पर देखो, पहला सत्य है, दूसरा असत्य है, तीसरा पता नहीं, और चौथा असत्य है, और लास्ट वाला भी असत्य है। और दूसरा अगर तीसरा अगर आपको पता है तो कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जितने प्रश्न में एक से पाँच तक के जो ऑब्जेक्टिव उनका सॉल्यूशन बता दिया। अब यहाँ पर आप कमेंट कीजिएगा कि आपने कितने सही किए, मतलब आपने ऑब्जेक्टिव आपके जो प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक कितने ऑब्जेक्टिव सही किए, आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हो। और यहाँ पर प्रश्न छः से आप सभी को मैंने जिन क्वेश्चन की तैयारी करवाई थी वही के वही क्वेश्चन आपको पूछे गए थे। तो आज का जो पेपर आप कैसा गया कमेंट कीजिएगा। और आपको हिंदी की तैयारी करनी है या नहीं है तो हिंदी की तैयारी करनी है तो कमेंट कीजिएगा। और यहाँ पर अगर आपने यहाँ पर आपके कितने क्वेश्चन सही वो भी जरूर बताएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपको मैं पशुपालन, कृषि विज्ञान, आपका जो हिंदी के लिए सभी की तैयारी मैं ही करवाने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तभी के लिए इतना ही, मिलते वीडियो में।